हेलो एवरीवन। सो बच्चों, आज ये जो वीडियो है ये बहुत ही ज़्यादा आप ही की तरफ से डिमांड में थी कि सर Electrochemical series के लिए कैसे याद करें, उसका कुछ फंडा बताओ। सर Electrochemical series क्या है, थोड़ा बहुत उसका इंट्रोडक्शन बताओ, या अगर हम Electrochemistry स्टार्ट कर रहे हैं पढ़ना तो उसके लिए हमें क्या बेसिक इन्फॉर्मेशन की रिक्वायरमेंट है। सो लीजिए, Electrochemical series इस वीडियो के बाद आपको बाय हार्ट याद हो जाएगी। मैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ कि Electrochemical series है क्या। सो देखिए, एक चीज़ होती है electrode potential, ठीक है, आपने देखा होगा लिखा हुआ ई नॉट लिखा होता है, या फिर आपने देखा होगा standard reduction potential S R P लिखा हुआ देखा होगा। तो हमने क्या किया कि जितने भी हमारे स्पीशीज़ हैं, जितने भी हमारे एलिमेंट्स हैं, उनका electrode potential निकाला। हमारे पास बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, उनसे हमने निकाला, और फिर जिनकी वैल्यूज़ आ रही थी नेगेटिव, वहाँ से हमने लिखना शुरू किया और नेगेटिव से हमने एलिमेंट्स को अरेंज किया till the most positive value. तो ऊपर हमने वो एलिमेंट्स रखे हैं जिनका ई नॉट सबसे ज़्यादा नेगेटिव है, मोस्ट नेगेटिव। फिर नीचे नीचे हम आ रहे हैं टुवर्ड्स the most positive, और बीच में हमारा यहाँ पर एक हाइड्रोजन आता है स्पीशी। तो हाइड्रोजन बीच में इसलिए आता है because hydrogen दोनों के बीच में एज अ ट्रांजिशन का काम कर रहा है। यहाँ पर 0.00 इसका वोल्टेज या इसका पोटेंशियल निकल के आता है। सो इसके ऊपर वाले सब नेगेटिव electrode potential शो करते हैं और नीचे वाले सब पॉजिटिव electrode potential शो करते हैं। अब देखिए, अगर मैं आपको बताऊं, ऊपर हमारे आएंगे मेटल्स, जैसे लिथियम, सोडियम, ऊपर आएंगे हमारे मेटल्स, और नीचे आते हैं हमारे नॉन मेटल्स। अब आप सभी को पता होगा कि मेटल्स की टेंडेंसी होती है इलेक्ट्रॉन को लूज करने की, और नॉन मेटल्स की टेंडेंसी होती है इलेक्ट्रॉन को गेन करने की। तो आपको पता है ये बातें। तो यही चीज़ हम Electrochemistry से भी समझ रहे हैं। जैसे जैसे हम ऊपर से नीचे आ रहे हैं, वैल्यू नेगेटिव से क्या होती जा रही है, पॉजिटिव होती जा रही है। मतलब ऊपर से नीचे आने पे ई नॉट की वैल्यू बढ़ रही है, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू बढ़ रही है। मतलब ये ऊपर वाले जो इलेक्ट्रॉन स्पीशीज़ हैं वो अपना इलेक्ट्रॉन ईजीली लूज कर देते हैं, अपना इलेक्ट्रॉन आराम से दे देते हैं, और नीचे वाले इलेक्ट्रॉन लूज नहीं करते, ये इलेक्ट्रॉन गेन करना चाहते हैं।
ठीक है, तो ऊपर वाली स्पीशीज किस एजेंट की तरह काम करेंगी? तो ऊपर वाली स्पीशीज जो है वो रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करती हैं। रिड्यूसिंग एजेंट क्या होते हैं? Which reduces others and oxidizes itself, and if they are oxidizing itself, अपना ऑक्सीडेशन करना चाहते हैं, मतलब ऑक्सीडेशन मतलब क्या है? मतलब they want to lose electron. आई बात समझ में? और नीचे वाले जो हैं वो इलेक्ट्रॉन गेन करना चाहते हैं, मतलब they are good reducing तो ऊपर हो गया, तो they are good oxidizing agents. Oxidizing agent क्या होता है? Which oxidizes others and reduces itself. And reduces itself का मतलब क्या हो गया? रिडक्शन मतलब गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो एक बात आपको समझ में आ गई होगी कि जो जितना ऊपर है वो उतना ही अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होगा, क्योंकि उसकी ई नॉट की वैल्यू उतनी ही ज़्यादा नेगेटिव होगी। सबसे ज़्यादा नेगेटिव लिथियम के लिए होती है, आप देखोगे सबसे ऊपर मिलेगा। और जो ज़्यादा, जितना ज़्यादा नीचे होगा उसकी ई नॉट की वैल्यू उतनी ही ज़्यादा पॉजिटिव होगी, जो फ्लोरीन के लिए सबसे ज़्यादा होती है पॉजिटिव, और वो उतना ही ज़्यादा अपना इलेक्ट्रॉन नहीं देना चाहेगा, उतना ही ज़्यादा वो इलेक्ट्रॉन गेन करना चाहेगा, और वो उतना ही अच्छा क्या होगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। बस इतनी ही इंफॉर्मेशन मैं आपको स्टार्ट करने से पहले देना चाहता था। So now you can see these value, नीचे वाले जो हैं उनकी वैल्यूज़ पॉजिटिव हैं, तो नीचे वाले जो हैं अच्छे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हैं, और सबसे ज़्यादा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वो होगा जो सबसे नीचे प्रेजेंट है, क्योंकि उसकी वैल्यू जो है ई नोट की सबसे ज़्यादा पॉजिटिव है। तो वो इलेक्ट्रॉन देना नहीं चाहता, वो इलेक्ट्रॉन लेना चाहता है। तो ऊपर वाले इलेक्ट्रॉन देना चाहते हैं, नीचे वाले इलेक्ट्रॉन लेना चाहते हैं electron. That is why they are good oxidizing agent. और ऊपर जो होगा, जैसे आप ऊपर देखोगे ना, ऊपर आपको नेगेटिव ई नॉट मिलेगा, इसका मतलब they want to lose their electrons, ये अपना इलेक्ट्रॉन जल्दी देना चाहते हैं। और आपको पता है मेटल्स की टेंडेंसी क्या होती है, इलेक्ट्रॉन्स को लूज करने की होती है। सो Electrochemicalseries एक ऐसी सीरीज है जिसमें हमने एलिमेंट्स को अरेंज किया है in the increasing order of their electrode potential value. चलिए अब देखते हैं कि सर इसको याद कैसे करें। तो बहुत ही शानदार अपने पास ट्रिक है, ठीक है। तो क्या ट्रिक है देखिए, ऐसे याद करना है आपको, लो या ले या लो, कटरीना ने, कैसे याद करना है, कटरीना या करीना। आपको ये देवी जी और ये देवी जी, जिसमें से भी आपको लगे कि ये नाम याद रहेगा, आपको उसकी मदद लेनी है। लो, कैटरीना ने या लो करीना ने, याद रखना कैटरीना और करीना ने के बीच में कैल्शियम है, ठीक है। इससे अच्छी ट्रिक बन नहीं रही थी, सिर्फ आपको थोड़ा सा यहीं पर याद रखना है कि लिथियम के एन ए और सी ए, ऐसा ही लिखना है आपको। सबसे पहले किसको लिखना है? सबसे पहले लिखना है एल आई, फिर के, फिर एन ए और एन ए के बाद सी ए। तो ट्रिक ऑर्डर में आ जाएगा फिर, ठीक है। तो मैं बोल के दिखाता हूँ आपको। लो या ले, करीना या कैटरीना ने कार मांगी, ले करीना ने कार मांगी ऑल्टो, जिसको नहीं पता ऑल्टो कौन सी कार है, यहाँ पर दिख रही है आपको, जेन, ये जेन गाड़ी है, पहले बहुत चलती थी ये। ऑल्टो जेन फरारी, फरारी तो ऑब्वियसली आप सभी को पता है। सो ले करीना ने कार मांगी ऑल्टो जेन फरारी, फिर भी, फिर भी, तो फिर बी एच आई और एच आ रहा है तो ये एच आ गया यहाँ पे। तो अब सबकी लाइफ में ऐसा नहीं होता कि जो मांगे वही मिल जाए, तो इनकी लाइफ में भी ऐसा नहीं हुआ, ठीक है। सो इन्होंने मांगी क्या, ऑल्टो जेन फरारी, फिर भी क्यों, कॉपर इज क्यों, मिली, मिली इज योर मर्क्यूरी, बोले तो एच जी, सिल्वर प्लेटेड, मतलब सिल्वर पेंट हो रखा है उस पर, सिल्वर प्लेटेड कौन सी गाड़ी है ये, फोर रिंग्स, हम्म, ऑडी। अब इन्होंने सोचा कि भाई चलो फरारी मांगी थी, ऑडी मिल गई, जो भी मिल गई उसको लेके क्या हो जाते हैं, फरार हो जाते हैं। तो अब आप इसको बोल के देखो, बहुत ही ईजी लगेगा आपको। देखिए, लो कटरीना ने कार मांगी ऑल्टो जेन फरारी, फिर भी क्यों मिली सिल्वर प्लेटेड ऑडी। और ऑडी मिल गई, दो मिल गया, लेके उसको क्या हो जाते हैं, फरार हो जाते हैं। तो अगर आपको लगता है कि इस ट्रिक ने आपको बहुत हेल्प किया है तो बाकी बच्चों को भी शेयर करो, ठीक है। ये सभी के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, from class nine to twelfth, JEE NEET सभी को बहुत हेल्प करेगी ये। एंड याद रखना, जो ऊपर वाले हैं उनका ई नॉट का वैल्यू सबसे ज़्यादा नेगेटिव है और वो अपना इलेक्ट्रॉन जल्दी देना चाहते हैं, वो अच्छे रिड्यूसिंग एजेंट है। नीचे वालों का ई नॉट सबसे ज़्यादा पॉजिटिव है एंड वो इलेक्ट्रॉन क्या चाहते हैं, लेना चाहते हैं, देना नहीं चाहते। They are good oxidising agents. The best reducing agent is lithium and the best oxidising agent is the fluorine. तो यहीं पर इस वीडियो को समाप्त करते हैं। टेक केयर बच्चों, और पढ़ाई करते रहें, स्कोर करते रहें। Thank you.